तो ये देखिए कितनी लाजवाब बनी है हमारी ये घुगनी की रेसिपी।
हेलो फ्रेंड्स, मैं राजीव और राजीव किचन इन्फो में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे सूखी देसी मटर की घुगनी। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
घुगनी की रेसिपी बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने 100 ग्राम देसी सूखी मटर लिया है और उसे भिगने के लिए लगभग आठ से दस घंटे छोड़ दिया है। और भिगने के बाद हम इसे एक कटोरी में निकाल लेंगे। और उसके बाद हमने सामग्री जो लिया है, दो मीडियम साइज़ के प्याज, एक टमाटर, दो से तीन हरी मिर्च और आधे इंच अदरक का टुकड़ा। तो इन सारों को हमने इस प्रकार के शेप में काट लिया है। तो अब चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो नेक्स्ट प्रोसेस के लिए हमने एक फ्राई पैन लिया है। आप चाहे तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। उसमें लगभग डेढ़ चम्मच के आसपास तेल हमने डाला है। तेल इसमें हम ज़्यादा नहीं डालेंगे फ्रेंड्स। तो तेल डालने के बाद हम इसे अच्छे से हीट करके इसमें हम खड़ा जीरा ऐड करेंगे पहले, थोड़ी सी आधी चम्मच के आसपास, और थोड़ा सा जीरे को रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद जो है हम मटर को डालेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये देसी मटर का कुछ स्वाद ही अलग होता है घुगनी में फ्रेंड्स। तो आप देसी मटर का एक बार अपने घर में इस्तेमाल ज़रूर करें इस प्रकार के घुगनी रेसिपी का। तो आप चाहे तो इस मटर को कुकर में बॉईल करके भी बना सकते हैं, लेकिन उसका टेस्ट अलग हो जाता है और डायरेक्ट इस प्रकार से बनाने से इसका टेस्ट अलग हो जाता है। तो आप इस प्रकार से बनाएं। तो ये देखिए हमने इसे लगभग पाँच से सात मिनट तक इसी प्रकार से चलाते रहेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हम इसमें हरी मिर्च हमने जो काटा था, प्याज और अदरक, अदरक को हमने जो घिस के रखा है उसे हम डालेंगे। तो तीनों चीज़ों को हम इसी स्टेज पे डालेंगे लगभग मटर को पाँच से सात मिनट पकाने के बाद। आप चाहे तो मटर को ढक के भी पका सकते हैं, लेकिन नॉर्मली आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो इन सारे को चलाने के बाद हम इसे लगभग प्याज डालने के बाद भी चार से पाँच मिनट तक इसे पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। तो हमारा प्याज बिल्कुल गल जाएगा। तो इसी प्रकार से आप इसे चलाते रहेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए कलर भी हल्का हल्का चेंज हो रहा है प्याज का। तो यहाँ पे हम फ्रेंड्स नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डालें। तो नमक डालने के बाद फिर से हम इसे चला लेंगे अच्छे से। और इस तरीके से हम इस प्रकार प्याज डालने के बाद चार से पाँच मिनट पका लेंगे इसमें। और अब बारी आती है इसमें फ्रेंड्स, ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया, ये अच्छे से पक भी गया है। तब हम यहाँ पे टमाटर ऐड कर लेंगे, टमाटर जो हमने काट के रखा था। और टमाटर डालने के बाद फ्रेंड्स हम इसे चला लेंगे।
शायद यूट्यूब पे ये रेसिपी पहली बार है, इस तरीके से देसी सूखी मटर की घुगनी आपको शायद नहीं मिले। तो अब हम यहाँ पे मसाले ऐड कर लेंगे फ्रेंड्स। मसाले में हमने हल्दी, धनिया, ये थोड़ी सी चाट मसाला और ये एक चुटकी धनिया पाउडर मसाले हम ऐड करेंगे। और मसाला ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। और मसाले को हम अच्छे से भुनने के लिए फ्रेंड्स इसमें हम थोड़ी सी पानी का इस्तेमाल यहाँ पे करेंगे ताकि मसाला जो है आपस में कोट हो जाए, अच्छे से हमारे मटर में चिपक जाए। तो उसके लिए हमने थोड़ी सी पानी का इस्तेमाल किया है। ज़्यादा हम पानी नहीं डालेंगे इसमें, केवल मसाले को कोट करने के लिए हम डालेंगे दो से तीन चम्मच पानी। तो ये देखिए, तो अब मसाले अच्छे से चिपक जाएंगे सारे प्याज, टमाटर और मटर में। और इसे डालने के बाद फिर से लगभग तीन से चार मिनट और मसाले को भूनने। तो सारा प्रक्रिया ये लगभग पंद्रह से बीस मिनट में ये कंप्लीट हो जाएगा फ्रेंड्स। ये रेसिपी घुगनी की रेसिपी। आप नॉर्मल मटर के बहुत सारे घुगनी की रेसिपी देखे होंगे, लेकिन ये देसी मटर का आप एक बार घर पे अपने ज़रूर ट्राई करें। तो अब ये फाइनली हमारा बनके तैयार है फ्रेंड्स। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया बना है हमारा ये घुगनी की रेसिपी। तो आप भी इस तरीके से अपने घर पे इस रेसिपी को फ्रेंड्स बनाएं और इस देसी घुगनी रेसिपी का आनंद लें। और चैनल पे हमारे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को ज़रूर दबाएं फ्रेंड्स। और हमें कमेंट करके बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तब तक के लिए धन्यवाद।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।